नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में मानसून की दस्तक के बाद से बारिश का दौर लगातार जारी है। राजधानी पटना समेत कई जिलों में लगातार बारिश हो रही है। इस बीच मौसम विभाग ने उत्तर और मध्य बिहार के अधिकतर जिलों, खासकर नेपाल से सटे क्षेत्रों में अगले बहत्तर घंटे तक आकाशीय बिजली गिरने, भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। मिली जानकारी के अनुसार नेपाल में अगले बहत्तर घंटे यानी तीन दिनों तक भारी बारिश के अनुमान है। साथ ही नेपाल से सटे उत्तर और मध्य बिहार के लगभग 11 जिलों में भी इसका व्यापक असर पड़ सकता है। नेपाल में बारिश का सीधा असर बिहार में इसलिए भी पड़ सकता है क्योंकि नेपाल से बिहार में आने वाली नदियां पहले से ही उफान पर हैं। ऐसे में तीन दिनों तक होने वाली बारिश से यह और ज्यादा विकराल रूप ले सकती हैं, जिससे बिहार के कई क्षेत्रों में जान माल की क्षति होने की आशंका है। मौसम विभाग ने 8 जुलाई को बिहार में संभावित बाढ़ के संबंध में चेतावनी जारी की है और अधिकारियों को स्थिति से निपटने के लिए तैयार रहने के लिए आगाह किया है। मौसम विभाग ने पत्र लिखकर बिहार सरकार और आपदा प्रबंधन विभाग के प्रधान सचिव को इस संबंध में अलर्ट किया है। मौसम विभाग ने पत्र में बताया है कि हिमालय की तलहटी में मानसून ट्रफ के उत्तर की ओर शिफ्ट होने के कारण सिनाप्टिक स्थिति और मार्गदर्शन के रूप में न्यूमेरिकल वेदर प्रेडिक्शन मॉडल के विश्लेषण के आधार पर भारत और नेपाल सीमा के आसपास के इलाकों में 9 जुलाई से 12 जुलाई के बीच बारिश की गतिविधियां बढ़ने की संभावना है। ऐसे में किशनगंज, अररिया, कटिहार, पूर्णिया, सुपौल, मधुबनी, सीतामढ़ी, दरभंगा, पूर्व और पश्चिम चंपारण, साथ ही शिवहर में अलग-अलग इलाकों में भारी बारिश होगी। यह मॉडल बाद में पूर्वी उत्तर प्रदेश की ओर बढ़ेगा। वहीं उन्होंने यह भी बताया है कि 17 जुलाई से पूरे राज्य में बारिश होने की संभावना थोड़ी कम हो जाएगी। मौसम विभाग द्वारा अलर्ट जारी करने के बाद बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने संबंधित सभी जिलों को महा अलर्ट पर रहने को कहा है। संबंधित जगहों पर एनडीआरएफ की टीम अलर्ट पर है। साथ ही जिला प्रशासन ने भी स्थानीय स्तर पर तैयारियां की हैं ताकि जान माल की कम से कम हानि हो। साथ ही बारिश के बाद होने वाले जल जमाव से निपटने प्रशासन के लिए सबसे बड़ा चुनौती हो सकता है। आपको बता दें कि 8 जुलाई को 6 जिलों में 12 लोगों की जान आकाशीय बिजली गिरने से चली गई है, जिसमें बेगूसराय में 7 तथा भागलपुर, मुंगेर, कैमूर, जमुई और गया में एक एक व्यक्ति की जान गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इन 12 लोगों की हुई मौत पर दुख जताया है। उन्होंने कहा है कि आपदा की इस घड़ी में वे प्रभावित परिवारों के साथ है। साथ ही सीएम नीतीश कुमार ने अविलंब मृतक के परिजनों को 4-4 लाख रुपए अनुग्रह अनुदान देने के निर्देश दिए हैं। नीतीश कुमार ने लोगों से अपील की है कि सभी खराब मौसम में पूरी सतर्कता बरतें। खराब मौसम होने पर वज्रपात से बचाव के लिए आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा समय-समय पर जारी किए गए सुझावों का अनुपालन करें। खराब मौसम में घरों में रहें और सुरक्षित रहें। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।